आज का टॉपिक है ट्रांस्फोर्मेशन, ट्रांस्फोर्मेशन में we move to rule no.4, rule no.4 में आप पढ़ने जा रहे हो ऐसे sentences को जिसमें for them, for us, for you, for her, for him, for me, इससी यूज होते हैं यहां मैंने दो sentences, examples में दिये हैं, इससे पहले आप जान लो, transformation क्या है, transformation, एक ऐसी process है, जिसमें sentence का form, form यानि रूप बदल जाता है, change form, but not change mean, लेकिन sentence का earth नहीं बदलता है, transformation में sentence का form बदलता है, mean नहीं बदलता है, तो अभी आप देखो, जो process है, adverb two को remove करते हो, उसके अस्थान पर use करते हो तो, लेकिन उसके साथ use हुआ sentence में, infinitive two को जब आप remove करते हो, तो उसके साथ आपको that plus subject plus sentence के इंसार can या could not sentence के other parts use करने होते हैं, ठीक है, especially इतना use करना होता है, ठीक, अभी ये देखो sentence में, maximum sentence तो ऐसे ही होते हैं, जिसमें adverb two भी होता है, उसके साथ लगा हुआ, infinitive two भी होता है, और दोनों को ही remove करना होता है, ऐसा नहीं होता है, कि adverb two को आपने remove करते हैं, infinitive two को रहने दिया, तो sentence का mean भी unclear हो जाएगा, और वो transform माना भी नहीं जाएगा, ठीक है, तो अभी आप देखो first sentence, the passage is too difficult for me to understand, अब आप देखो for me, यहाँ पी दिया हुआ है, for me याने I, ठीक हमको मिल दिया, अब हम क्या रेखेंगे, कि हम two को हटाएंगे, और उसकी दिखाब क्या यूज़ करेंगे, जैसा कि rule है, that लगाएंगे, that के बार subject लगाएंगे, subject हमारे पास रहा है, for me, I, और sentence का tense देखेंगे, और यहाँ पर sentence है, तो हम क्या लगाएंगे, cannot और उसके बात, जो हमारा sentence का part है, तो अब आप देखू, क्या करने जा रहा हूँ, the passage is two की जगा क्या लिख में जा रहा हूँ, so difficult for me, I में change होगा पर अभी में हम नहीं लिखेंगे, हम क्या करेंगे, इस two को हटाएंगे, और उसकी जगा यहाँ क्या लिखेंगे, that that that, और that के बार जो subject यूज होता है, उसी subject की जगा हम क्या यूज करेंगे, I that, I, that लगाया, to को, infinitive to को हटाया, उसके बाद, उसकी जगार that लगाया, that के बाद यूज होगा, उस subject में आफ for me को I के रूप में convert करके लिखोगे, खिक है, और उसके बाद, चुकि टेंस प्रजेंट है, तो cannot, cannot, और जो sentence का पार्ट बचा हुगा है, वह हाँ लिखोगे, under, stand, ठीक है, अगर जो for me की जगा, for him होता, for me की जगा यहां पर for him होता, तो I की जगा आप क्या यूज करते, he use करते, ठीक है, for her होता, तो I की जगा क्या यूज करते, he use करते, for you होता, तो I की जगा क्या यूज करते, you use करते, for us होता, तो I की जगा क्या यूज करते, we use करते, for them होता, तो I की जगा क्या यूज करते, they use करते, अब यहां चानने देखिये दो चाहिए फॉर लिटिल चाइड पल अब देखो यहां पर फॉर भीजित कि लिएया तो आई वे किया नहीं कि ओर आप बने चाइड तो आप क्या करोगे? चलो transform करते हैं, the, tree, was, to कीजिएगा, so, high, ठीक है? अब ये to, इसको तो हम subject बनाएंगे, जो that के बाद यूजऄ होगा, और two को हटाएंगे तो हम क्या करेंगे? that यूजऄ करेंगे, और that के बाद जो subject use होता है, तो को हटाते हैं यूज करते हैं यूज करते हैं यूज होगा वह क्या होगा और लिटिल चाइड़ अब यहां जो हमारा वर्ब का टेंस है वह पास्ट है तो क्या करेंगे कुझ नाट क्लाइब ठीक है यहां मनें दो संट्सेश्य आपको दीए यह कैसे संट्स इसमेंसे इसमेसे कोई एक यूज करके कोई वर्ड वर्ड यूज होगा तो हम उसी वर्ड को यहां पर सब्जेक्ट बनाएंगे ठीक है यहां लिखा टू को हटाया टू के बाद दैट के बाद सब्जेक्ट और उसकी बाद फुटना क्लाई I hope students कि आप transformation का यह fourth rule बहुत ही अच्छा से समझ पाए होंगे Thank you